नमस्कार, मेरा नाम ब्रिज द्विवेदी है, आप देख रहे हैं Live Law. पिछले साल एक हिंदी न्यूज़पेपर punjab kesari में पूर्व क्रिकेटर और भाजपा सांसद gautam gambhir पर कुछ आर्टिकल छपे थे। इसको लेकर gautam gambhir ने न्यूज़पेपर punjab kesari के खिलाफ मानहानि का मुकदमा दर्ज कराया। Delhi high court में आज सुनवाई हुई। High court ने gautam gambhir को मामले में कोई अंतरिम राहत नहीं दी है। जस्टिस चंद्रधारी सिंह ने मामले में नोटिस जारी किया और इसे अक्टूबर में सुनवाई के लिए लिस्ट कर दिया है। गंभीर ने आरोप लगाया है कि न्यूज़पेपर punjab kesari ने जानबूझकर उनके खिलाफ झूठे आर्टिकल पब्लिश किए। न्यूज़पेपर को बिना शर्त माफी मांगनी चाहिए। इसके साथ ही गंभीर ने punjab kesari से 2 करोड़ रुपए का हर्जाना भी मांगा है। मुकदमा punjab kesari, इसके प्रधान संपादक आदित्य चोपड़ा और 3 पत्रकार के खिलाफ किया गया है। मुकदमे के अनुसार न्यूज़पेपर ने जानबूझकर उनकी छवि खराब करने के लिए गलत और झूठे लेख प्रकाशित किए, जिसमें कहा गया था कि दिल्ली के लापता सांसद लखनऊ सुपर जॉइंट्स के लिए बने भस्मासुर, सांसद gautam gambhir लापता, गली-गली में लगे पोस्टर, ये नए मिजाज के सांसद हैं, जरा फासलों से मिला करो। गंभीर ने आरोप लगाया कि उनके खिलाफ बोलने और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का दुरुपयोग किया गया है। कानूनी नोटिस दिए जाने के बावजूद आज तक कोई प्रतिक्रिया नहीं मिली। आज सुनवाई के दौरान gautam gambhir के वकील ने कहा, आर्टिकल्स बेहद दुर्भावनापूर्ण हैं, ये शायद किसी और के इशारे पर लिखे गए। जस्टिस सिंह ने सुनवाई के दौरान कहा, जनप्रतिनिधि को इतना संवेदनशील होने की जरूरत नहीं है। कोई भी सार्वजनिक व्यक्ति मोटी चमड़ी वाला होना चाहिए। आजकल जजों को भी मोटी चमड़ी का ही होना चाहिए। जस्टिस सिंह ने न्यूज़पेपर और उसके प्रधान संपादक की ओर से पेश सीनियर एडवोकेट राजशेखर राव से कहा, आर्टिकल्स में जिन शब्दों और वाक्यों का इस्तेमाल किया गया है उनमें से कुछ उचित नहीं है। बता दें, अंतरिम राहत की अर्जी में गंभीर ने न्यूज़पेपर को उनके खिलाफ पब्लिश कथित मानहानिकारक आर्टिकल्स को तुरंत वापस लेने और मुकदमे के लंबित रहने तक इसी तरह के किसी भी प्रकाशन को रोकने के लिए निर्देश देने की मांग की गई थी। इसी तरह की कानून से जुड़ी खबरें देखने के लिए Live Law को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करना ना भूलें। साथ ही कानूनी खबरें पढ़ने के लिए आप Live Law की हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। शुक्रिया।